मारी दुनिया मारी दुनिया। तो ऐसे कई सारी नेवर एंडिंग डिबेट्स हैं जिनका आज तक भी कोई हल नहीं निकल पाया है कि यार ये बेटर है या फिर ये। ऐसी एक नेवर एंडिंग डिबेट जो इतने सालों से चल रही है वो है marvel वर्सेस dc. तो देखो, कुछ लोगों का तो ये कहना है कि dc की कॉमिक्स बढ़िया होती हैं और कुछ लोगों का ये कहना है कि marvel के कैरेक्टर्स और उनकी मूवीज ज्यादा बढ़िया होती हैं। ऐसे ही अगर marvel का सिनेमैटिक यूनिवर्स बढ़िया है तो dc के कॉन्सेप्चुअल आइडियाज और उनके आइकॉनिक विलन्स को टक्कर देना marvel के लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन पिछले कुछ टाइम से दोनों यूनिवर्स कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो स्ट्रगल कर ही रहे हैं। जैसे कि marvel की पिछली कुछ मूवीज और सीरीज भी उतनी अच्छी नहीं गई है जितनी जानी चाहिए थी, फिर भी marvel की पूरी पूरी कोशिश है कि marvel का वो पुराना मैजिक वो वापस लेकर आ सके। लेकिन जहाँ पे सुपर हीरो ऑफरिंग्स के बारे में बात आती है वहाँ पे dc के लिए पिछला साल काफी ज्यादा स्ट्रगलिंग रहा है। वो पहले ही लगभग 200 मिलियन के नुकसान में तो थे flash के, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने चांस लिया और dc की कॉमिक्स से एक और फेमस कैरेक्टर पे एक मूवी ऑडियंस के सामने रख दी और जिसमें उन्होंने थोड़ा बहुत तो नया फ्लेवर ऐड किया जो इस मूवी को dc की पिछली मूवी से थोड़ा तो अलग बनाता है। तो जब पहले blue beetle का trailler आया तो लोगों ने इसे रोस्ट किया कि ये तो spider man और iron man को मिला के कुछ बना दिया है। लेकिन जब पिक्चर रिलीज हुई तो वही criticism तारीफ में बदल गया कि चलो dc ने कुछ तो एफर्ट लगाया है खुद को रिवाइव करने के लिए। लेकिन क्या blue beetle dc की पिछली फ्लॉप्स को कवर करके dc को एक फ्रेश स्टार्ट दे पाएगी? तो इसका आंसर देने से पहले अगर blue beetle के बारे में बात करूं तो मुझे सीरियसली मूवी के बारे में कुछ चीजें काफी अच्छी लगी, लेकिन कुछ चीजें मुझे अभी भी थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक लगी। तो वो ऐसे कि देखो, सबसे पहले तो इन्होंने कास्ट पे अच्छा काम किया है, एक फ्रेश कास्ट, एक यंग फेस तो इन्होंने ले लिया है जो कि अपना लीड कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं हाई में रहे इसका। तो ये जो एक्टर है blue beetle के कैरेक्टर पे जो करिश्मा और जो चार्म लेकर आते हैं ना, मतलब आपको पीटर पार्कर की तो याद आएगी, लेकिन इस बंदे को देख के इसकी इंडिविजुअली तारीफ भी करोगे। और इनका नाम जो है वो थोड़ा नहीं बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि मुझे लगा था कि उसको प्रोनाउंस करते होंगे xolo मारिदुएना, लेकिन ऐसा नहीं है, उसको प्रोनाउंस करते हैं शोलो मारिदुएनिया, मारी दुनिया, मारी दुनिया।
क्या बोला तूने?
नेक्स्ट जो मुझे इस मूवी में सबसे अच्छी चीज लगी वो था इसका ह्यूमर। मैंने मूवी इंग्लिश में देखी लेकिन पिक्चर फनी थी, डायलॉग्स काफी फनी थे, इवन जो फैमिली के मोमेंट्स थे वो भी काफी कॉमिकल सीन्स थे जिससे पिक्चर एंजॉयबल लगती है। इवन इसके एक्शन सीक्वेंसेस भी काफी अच्छे थे, सीजीआई भी बेटर था, सीन्स भी थोड़े बिलीवेबल थे और मूवी में इमोशंस को काफी अच्छे से पोर्ट्रे किया गया। जो भी फैमिली और आइडेंटिटी से रिलेटेड मैसेज वो डिलीवर करना चाहते थे पिक्चर वो डिलीवर करती है, वो भी एक काफी लाइट हार्टेड टोन पे। लेकिन कुछ चीजें जो मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक लगी वो ये थी कि इस पिक्चर में और बहुत कुछ नया हो सकता था। काफी सारे सुपर हीरो क्लीशेस को तो हटाया गया है, लेकिन फिर भी कहीं कहीं पे मैं मूवी से ज्यादा एक्सपेक्ट कर रही थी, तो मुझे वो नई चीज इतनी नहीं नजर आई जितनी की हो सकती थी, तो वो एक माइनस पॉइंट था। और कुछ कैरेक्टर्स का जो ट्रांजिशन दिखाया है मूवी में वो भी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था कि यार ये कैरेक्टर ऐसा कैसे कर सकता है, क्या इनकी कोई बैक स्टोरी है, अगर है तो क्या दिखाएंगे नहीं दिखाएंगे, तो वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था।
अदरवाइज इसके अलावा blue beetle का ओरिजिन कहाँ से हुआ, क्या कॉन्सेप्ट है, कैसे ये डिवाइस काम कर रही है, वो भी थोड़ा थोड़ा कनेक्शन मिसिंग था। लेकिन इस सवाल का जवाब मुझे इसके थोड़े मिड क्रेडिट सीन में समझ आया कि अच्छा इसको ये लोग आगे बिल्ड करेंगे कि शायद ये तब दिखाएंगे कि अच्छा blue beetle कहाँ से और कैसे आया और इसके और पावर्स क्या हो सकते हैं, या फिर इसने हाई में कोई क्यों चूज किया। तो पिक्चर ऑलमोस्ट वही है जिसकी झलक आपने trailler में देखी थी, और वही कॉन्सेप्ट है कि एक villain है, एक नया नया सुपर हीरो है जो कि अपनी पावर्स डिस्कवर कर रहा है, उनका क्लैश होगा और एंड में क्या होगा वो तो हम सबको पता ही है। लेकिन फिर भी dc की तरफ से एक अच्छा स्टार्ट है क्योंकि वो एक नए जनरेशन ऑफ फैंस के लिए मूवी लेकर आ रहे हैं और अपने आप को दोबारा से एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं। तो हो सकता है कि जेम्स गन के marvel को छोड़ने के बाद और dc में एंटर होने के बाद हमें कुछ तो सिग्निफिकेंट चेंजेस देखने के लिए मिले, तो इसी के लिए इंतजार बना के रखते हैं। बाकी पिक्चर अभी तक तो अच्छी चल रही है और आपको देखनी चाहिए या नहीं उसके लिए मैं इतना ही कहूंगी कि अगर आप dc के बहुत बड़े फैन हो और dc में कुछ चेंज देखना चाहते हो उसके लिए आप ये मूवी देख सकते हो। अदरवाइज ऐसा इसमें कुछ नया नहीं देखने के लिए मिलेगा। वन टाइम एवरेज वॉच है, एक्टर्स की परफॉर्मेंसेस, ओवरऑल ह्यूमर और थोड़े बहुत एक्शन सीन्स के लिए इसको देख सकते हो। और अगर चाहते हो कि ऐसा ही और कंटेंट आपको रेगुलरली मिलता रहे तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर अब तक नहीं किया है तो, सो दैट हम जल्दी मिल सके फिर किसी इंटरेस्टिंग सी वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।